साथियों, हमारे यहाँ बर्शा रूतु के दोरान और उसके बाद मुख्य तोर पर क्रिसिक शेत्र में, एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है। अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है। जुलाई से धीरे धीरे त्योहारों का भी माहोल बनने लगता है। अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपर निमा है। फिर शावन शुरू हो रहा है। फिर पंदरा अगस आएगी, रक्षा बंदन आएगा, कृष्णा जन्मास में आएगी, घनेश चतुरती आएगी, ओनम होगा। और आगे जाएं तो काटी बिवु हैं, नवरात्री हैं, दुर्गा पूजा है, दशारा है, दिपावली हैं, छठी महिया की पूजा है। तो हारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है, खर्च भी बढ़ाता है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए, ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार, अब दिवाली और छठ पूजा तक, यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा। यानि 80 करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी। सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए 80 करोड से जादा गरीब भाई बहनों को, हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महया कराया जाएगा। और साथ ही प्रतेक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा। साथियों, प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे। और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है। अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है। कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है। बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है। और काम क्या है। अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की ववस्ता भी हो रही है। यानि एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा। जो रोजगार या दूसरी आवश्रक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़ करके कहीं और जाते हैं। किसी और राज्य में जाते हैं।